ABPS news, sach का साथी।
उत्तर प्रदेश की पावन पवित्र धरती जहां भगवान राम ने जन्म लिया और उनको मर्यादा पुरुषोत्तम के नाम से भी सभी लोग जानते हैं, वहां पर प्रभु राम का भव्य मंदिर बने। लेकिन आज तक भारत सरकार के साथ साथ उत्तर प्रदेश की मौजूदा सरकार जो भगवान राम का नाम लेकर सत्ता में आई और उसी राम को भूल गई, जिसकी बदौलत सत्ता की मलाई चखने का उनको अवसर मिला, उस भगवान को भूल गए हैं। और आज अयोध्या में अखिल भारतीय प्रधान संगठन के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिव भूषण उपाध्याय गोपाल के साथ में एक प्रतिष्ठान में प्रेस प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए महाराष्ट्र प्रदेश के ठाणे जिला के महानगर पालिका के सभापति रामनेपाल साहब ने प्रेस प्रतिनिधियों को बताया कि शिवसेना पक्ष उद्धव ठाकरे साहब के निर्देश में पूरा एक मिशन चलाने के लिए आगे बढ़ा है और एकनाथ शिंदे के साथ साथ शिवसेना नेता महाराष्ट्र कल से अयोध्या में प्रवास करके 24 नवंबर को सरयू नदी में आरती करेंगे और संत पूजन दर्शन के बाद 25 को संभावित सभा को सफल बनाने के लिए लाखों की संख्या में शिवसैनिक अयोध्या पहुंच रहे हैं, जिसमें मुख्य अतिथि राष्ट्रीय अध्यक्ष उद्धव ठाकरे शिवसेना पक्ष के प्रमुख होंगे। भगवान के मंदिर को बनाया जाए, ये शिवसेना की पहल रहेगी और आने वाले समय में शिवसेना भगवान राम का मंदिर बनाकर रहेगी।
हमारे उत्तर प्रदेश के प्रधान संघ को आपने आह्वान किया। मैं वो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रधान संघ के होने के नाते मैंने आपके आह्वान पर, माननीय एकनाथ शिंदे साहब के आह्वान पर हम लोग पूरे उत्तर प्रदेश के प्रधानों को अयोध्या में बुलाने का काम किया है।
हाँ हाँ,
तो अभी हमारे कल से हमारे ग्राम प्रधान साथी पूछ रहे हैं जो मतलब मुझे कहाँ पहुँचना है, तो क्या तैयारी है हमारी जो मतलब ये हमारे शिवसेना की क्या तैयारी है जो मतलब हम लोग कहाँ एकत्र होंगे और फिर इसके बाद हम लोग कहाँ जाएंगे, जो मतलब इसकी व्यवस्था जो मतलब क्या हम लोग कर चुके हैं।
पहले अपन फैजाबाद में सारे इकट्ठे हो जाएंगे। जैसे कि आपका संगठन है वो तो भारी संख्या में समर्थन दे रहा है और बाकी लोगों को भी वो बता रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, और बाकी लोग भी जो है अलग अलग संगठन है वो अपने से जुड़ रहे हैं। बहुत सारे लोगों के कॉल आ रहे हैं कि वो हमें आना है, वो उद्धव जी को सुनना है और राम मंदिर निर्माण के लिए बहुत उत्तर प्रदेश अयोध्या में उत्सुकता है कि वह राम मंदिर बनाएंगे, वो उद्धव जी के नेतृत्व में बनेगा। और शिंदे साहब उसके लिए, एकनाथ शिंदे साहब जो वरिष्ठ नेता है, बहुत मेहनत कर रहे हैं और आप सभी का सहयोग तो है ही है, और उसी सहयोग की वजह से अपना प्रोग्राम यशस्वी होगा।
जैसा कि मैं हमारे उत्तर प्रदेश ग्राम प्रधानों ने हमें फ़ोन के माध्यम से बताया कि रात से ही ग्राम पंचायत अधिकारियों का उनके पास फ़ोन जा रहे हैं कि माननीय जिलाधिकारी महोदय के निर्देश पर समस्त ग्राम प्रधानों को 25 नवंबर को आपातकालीन मीटिंग बुलाई गई है। जबकि जैसा कि निर्देश होता है कि बगैर 15 दिन पूर्व किसी भी बैठक ग्राम पंचायत में बैठक नहीं हो सकती है। जहां तक मुझे यह आभास हो रहा है कि शिवसेना के बढ़ते जनाधार को, इनके बढ़ते व्यक्तित्व को देख करके स्थानीय सरकार घबरा गई है और वो आप तत्कालीन ये चाहती है जो मत है कि हमारे उत्तर प्रदेश के प्रधान साथी शिवसेना के जो पूर्व निर्धारित कार्यक्रम है अयोध्या में उसमें न पहुंच पाए, ऐसा उन्होंने इसको रोकने का प्रयास किया है। लेकिन मैं उत्तर प्रदेश समस्त ग्राम प्रधान साथियों से अनुरोध करता हूं कि आप लोग 24 तारीख को अयोध्या पहुंचे और शिवसेना द्वारा संकल्प जो लिया गया है कि माननीय भगवान राम का मंदिर बने, अयोध्या में भव्य मंदिर बने, इसके लिए वो अपने तन मन धन से शिवसेना के साथ खड़े रहेंगे।